नहीं देखिए, झारखंड में चुनावी बिसात अगर आप कहें तो पूरी तरह से बीत चुकी है और बात चाहे एनडीए की हो या फिर यूपीए की हो, ये बात ज़रूर है कि अब तक महागठबंधन के अंदर सीटों को लेकर राजनीतिक हलकों में तरह-तरह की बातें हो रही हैं, लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि अब महागठबंधन का स्वरूप तैयार हो चुका है और बारी है तो सिर्फ अब चुनावी मैदान में उनके उम्मीदवारों के उतरने की। बाबूलाल जी हमारे साथ हैं, जेवीएम के सुप्रीमो हैं, राज्य के पहले मुख्यमंत्री हैं। बहुत बार बातें सीटों को लेकर हो चुकी है और अब हम इससे आगे बढ़ना चाहते हैं। बाबूलाल जी, 2014 का जो लोकसभा का चुनाव हुआ और अब 2019 का ये चुनाव, किन मायनों में आप देखते हैं कि दोनों में बहुत भिन्नता है?
नहीं 2014 और 2019 पाँच वर्षों में काफ़ी अंतर आया है। क्योंकि 2000 चुनाव 2014 के जो चुनाव था तो मोदी पहली दफ़ा देश के राजनीति में, परिदृश्य में वो सामने आए थे और बीजेपी ने उनको प्रधानमंत्री प्रपोज करके चुनाव लड़ी। और उस वक्त उन्होंने बहुत सारे घोषणाएँ की। नौजवानों के लिए कहा था कि वे प्रत्येक वर्ष दो करोड़ नौजवानों को रोजगार देंगे, मैं प्रधानमंत्री बना देना। फिर देशवासियों से कहा था कि भाई देश की बहुत ढेर सारे पैसे काला धन लोगों ने स्विस बैंक में छुपा करके रखा है और इतना रखा है कि उस पैसे को लाएँगे आपके खाते में पंद्रह से बीस लाख रुपया डल जाएगा। और फिर किसानों को कहा कि भाई लागत का डेढ़ गुना दाम आपको देंगे। महँगाई से जनता परेशान थी, तो उसमें भी कहा था कि भाई हमें प्रधानमंत्री बना देना, महँगाई कम कर देंगे। ऐसे कई घोषणाएँ कि मैंने कुछ जनता को लग रहा था कि भाई तो ठीक बोल रहे हैं, लेकिन अब तो पाँच वर्षों से प्रधानमंत्री देश के, अब तो उन सवालों का जवाब उनको देना पड़ेगा, आपने किया क्या जो आपने कहा था वो।
देखिए बाबूलाल जी, एक संक्षेप में जवाब कि जनता ये जानना चाहती है कि जब आप चुनाव में जाएँगे तो महागठबंधन वो के पास वो कौन से सवाल होंगे जिससे आम जनता आपकी तरफ मुखातिब हो।
देखिए सवाल तो हमसे नहीं होगा, सवाल तो हमने जैसे कहा ना कभी बीजेपी को वोट क्यों दे, तो बीजेपी से तो जनता ये जरूर पूछे और पूछना भी चाहिए कि भाई 2014 में आपने क्या कहा था, जिन बातों को मैंने शुरू में कहा, अब उसका उत्तर तो उनको देना पड़ेगा। जनता को हमें जरूर कहेंगे, अगर उसका उत्तर नहीं देते हैं तो फिर हाथ जोड़ करके उनको, वो लोग जय श्री राम का नारा लगाते हैं, आप लोग जय राम कह कर उनको विदा करो।
जय श्री राम का जवाब जय राम से।
हाँ जय राम जी, जैसे किसी को हम लोग विदा करते हैं, राम राम बोल देना, जय राम जी की बोलते हैं, हम ले करके उनको विदा करो। और रही बात कि हम लोग अपने ओर से क्या लेके जाएँगे, तो हमने कहा कि जो आम लोगों की जो बुनियादी ज़रूरत है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, सिंचाई है, बिजली है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये हम करेंगे। झारखंड के हर बच्चे को हम शिक्षा सुलभ कराएँगे, उसके रास्ते में कोई पैसा बाधक नहीं बनेगी। पैसे की ज़रूरत होगी, सरकार खर्च करेगी, चाहे प्राइवेट स्कूल।
तो महागठबंधन चुनावी मैदान में 2014 में नरेंद्र मोदी सरकार के द्वारा, नरेंद्र मोदी के द्वारा किए गए तमाम घोषणाओं का जवाब मांगने के लिए चुनावी मैदान में होंगी और मूलभूत सुविधाएँ जो अब तक जनता को नहीं मिल पाई है, चाहे आप स्वास्थ्य की बात करें, शिक्षा की बात करें, रोजगार की बात करें या फिर झारखंड जिसके लिए सबसे ज़्यादा बदनाम रहा है पलायन की बात करें, वो तमाम मुद्दे चुनावी समर में होंगे और इसी के सहारे महागठबंधन नैया पार लगाएगी। कैमरा पर्सन सुशील के साथ अविनाश कुमार, News11 रांची।